Subscribe to E-Way Study Hub and don't forget to press the bell icon for latest updates.
Hello दोस्तों, welcome to our channel E Way Study Hub. ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जो डिप्लोमा इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं और इस बार सेमेस्टर सिक्स के एग्ज़ाम में अपीयर होने वाले हैं। इस वीडियो में हम BTEUP बोर्ड के syllabus के अकॉर्डिंग Microwave engineering को टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे। तो आइए ज़्यादा देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जब हम ऑडियो सिग्नल को ट्रांसमिट करते हैं तो उसके लिए हम ऑडियो वेव्स का यूज करते हैं। ऑडियो वेव्स जिसकी फ्रीक्वेंसी कुछ किलो हर्ट्ज से कुछ मेगा हर्ट्ज तक होती है। लेकिन ऑडियो वेव्स को ट्रांसमिट करने के लिए हम स्काई वेव प्रोपोगेशन का यूज करते हैं। स्काई वेव प्रोपोगेशन मतलब, मतलब ये कि मान लीजिए ये हमारी अर्थ है और अर्थ पर एक ट्रांसमिटिंग एंटीना है। इस ट्रांसमिटिंग एंटीना से जब हम किसी सिग्नल को ट्रांसमिट करते हैं तो वो सिग्नल वातावरण में स्थित आयन मंडल की एक लेयर से रिफ्लेक्ट होता है और फिर पुनः धरती पर स्थित दूसरे एंटीना, रिसीवर एंटीना द्वारा रिसीव कर लिया जाता है और इस प्रकार हमारा ट्रांसमिशन पूरा हो जाता है। ये होता है स्काई वेव प्रोपोगेशन। लेकिन अगर आपको कोई सिग्नल, कोई ऐसा ट्रांसमिशन करना है जिससे जो हमारे, जिसे हमें स्पेस में प्रोपोगेट करना है, स्पेस में हमें सिग्नल को भेजना है, तो आपको इसके लिए ऑडियो वेव्स का यूज नहीं कर सकते। इसके लिए आपको ऐसे फ्रीक्वेंसीज का यूज करना पड़ेगा जो ऑडियो वेव्स से ज़्यादा हो। ऑडियो वेव्स से ज़्यादा की फ्रीक्वेंसीज को कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की वेवलेंथ ऑडियो वेव्स की वेवलेंथ से कम होती है और उनकी फ्रीक्वेंसी ऑडियो वेव की फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होती है। इन्हीं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में एक टर्म आता है Microwave. Microwave जिसकी फ्रीक्वेंसी होती है one gigahertz to three hundred gigahertz तक। इसकी wavelength ten to power minus three metre से वन मीटर तक होती है। अब इसके बारे में हम गौर से डिस्कस करते हैं, डिटेल में डिस्कस करते हैं। आइए Microwave के advantage के बारे में जानते हैं। हम Microwave का यूज क्यों करते हैं। Microwave का यूज स्पेस में प्रोपोगेशन के लिए या फास्ट प्रोपोगेशन के लिए किया जाता है। वहाँ प्रोपोगेशन के लिए जहाँ हम ऑडियो वेव्स का यूज नहीं कर सकते। Microwave का, Microwave को यूज करने का advantage पहला ये है, इससे हमें बैंडविड्थ की अवेलेबिलिटी बढ़ जाती है। बैंडविड्थ की अवेलेबिलिटी का मतलब ये है कि कोई भी सिग्नल, कोई भी बेस बैंड सिग्नल जिसकी फ्रीक्वेंसी जितना ज़्यादा होगी उसका टेन परसेंट ही हमें मैक्सिमम बैंडविड्थ मिलता है। मतलब अगर किसी सिग्नल की फ्रीक्वेंसी थ्री गीगाहर्ट्ज है तो उसका मैक्सिमम बैंडविड्थ थ्री हंड्रेड मेगाहर्ट्ज होता है। अब मान लीजिए कोई सिग्नल 300 मेगाहर्ट्ज़ की बैंडविड्थ वाला, यानी इतना चौड़ा है। 300 मेगा मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी बैंड इतना चौड़ा है, इससे ज़्यादा सिग्नल ट्रांसमिट हो सकता है। अगर वही फ्रीक्वेंसी 300 मेगाहर्ट्ज़ की हो बेस बैंड फिक्स सिग्नल और उसका 10 परसेंट होगा 30 मेगाहर्ट्ज़, तो हमें बैंडविड्थ कितनी मिलेगी? मैक्सिमम बैंडविड्थ 30 मेगाहर्ट्ज़ की। 30 मेगाहर्ट्ज़ मतलब एक पतली पाइप मिलेगी जिससे हमें कम सिग्नल को हम ट्रांसमिट कर पाएंगे। इस प्रकार Microwave का यूज करने से बैंडविड्थ की अवेलेबिलिटी बढ़ जाती है। दूसरा advantage ये है कि इससे फेडिंग बहुत कम होती है और रिलायबिलिटी बढ़ जाती है। फेडिंग कम होने का मतलब ये है कि कोई भी सिग्नल जब आप ट्रांसमिट करते हैं तो कुछ समय के बाद वो सिग्नल इधर उधर फेड होने लगता है, इधर उधर रेडिएट होने लगता है या डिस्टोर्ट होने लगता है। लेकिन चूँकि इसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा होती है इसलिए हाई फ्रीक्वेंसी पर फेडिंग हम इफेक्ट हमेशा कम देखने को मिलता है। चूँकि हम Microwave का जब यूज करते हैं तो लाइन ऑफ साइट प्रोपगेशन का यूज करते हैं। लाइन ऑफ साइट प्रोपगेशन के लिए मान लीजिए ये हमारी एक अर्थ है, अर्थ पर एक ट्रांसमिटिंग एंटीना और एक रिसीविंग एंटीना इस प्रकार लगाए जाते हैं कि दोनों आमने सामने होते हैं। डिस्टेंस ज़्यादा होती है लेकिन उनकी वो एक दूसरे के सामने होते हैं, बिल्कुल एक लीनियर लाइन में। जब हम कोई सिग्नल ट्रांसमिट करते हैं तो वो सीधा रिसीवर द्वारा रिसीव कर लिया जाता है, और क्योंकि Microwave एक सीधी लाइन में ट्रांसमिट करती है, इससे क्या है, हमारी रिलायबिलिटी बढ़ जाती है, हमारा सिग्नल फेड नहीं होता है। नेक्स्ट advantage है कि हमें उसके लिए रिपीटर का यूज कम करना पड़ता है। रिपीटर क्या होते हैं? रिपीटर वो होते हैं कि जब आप किसी सिग्नल को बहुत दूर तक ट्रांसमिट करते हैं तो सिग्नल बीच-बीच में कुछ दूर चलने के बाद डिस्टोर्ट होने लगते हैं। वो सिग्नल डिस्टोर्ट ना हो इसलिए हम कुछ दूरी पे एक एक ऐसे सिस्टम का यूज करते हैं जो उस सिग्नल को पुनः रिट्राइव कर लेता है। तो अगर आप Microwave का यूज करते हैं तो आपको कम रिपीटर की आवश्यकता पड़ती है, आपको दूर दूर रिपीटर लगाने पड़ते हैं। तीसरा advantage ये है कि इससे हमारी एंटीना की डायरेक्टिविटी बढ़ जाती है। डायरेक्टिविटी मतलब सिग्नल जो होता है हमारा Microwave सिग्नल की वेवलेंथ कम होती है। वेवलेंथ कम होने की वजह से उसकी बीम विड्थ भी कम होती है, और किसी एंटीना की डायरेक्टिविटी उसके बीम विड्थ के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। मतलब अगर बीम विड्थ कम होगा तो डायरेक्टिविटी बढ़ेगी और इससे हमारी गेन बढ़ती है, और डायरेक्टिविटी बढ़ने से हमें किसी एंटीना को डिजाइन करना भी आसान होता है। नेक्स्ट advantage है उसका कि हमें Microwave का जब हम यूज करते हैं तो ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच में पावर की रिक्वायरमेंट कम हो जाती है।
नेक्स्ट advantage है उसकी ट्रांसपेरेंसी properties. मतलब ये कि Microwave को प्रोपोगेट करने के लिए, उसको सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए हम एयर में, स्पेस में या आयनाइज लेयर, आयन मंडल की जो लेयर है उसमें आसानी से ट्रांसमिट कर सकते हैं। इसका यूज हम एस्ट्रोनॉमिकल रिसर्च में करते हैं या डुप्लेक्स कम्युनिकेशन। डुप्लेक्स कम्युनिकेशन मतलब आप इधर से बात भी कर रहे हैं और उधर वाले की भी आवाज़ आ रही है, दोनों का एक साथ कम्युनिकेशन हो रहा है, वो होता है duplex, duplex communication. Duplex, duplex communication between ground station and speed vehicle के बीच में भी हम Microwave का यूज करते हैं। Microwave के कुछ टिपिकल applications हम देखते हैं। तो Microwaves का ज़्यादातर यूज इंटरकॉन्टिनेंटल टेलीफोन में किया जाता है, टीवी में किया जाता है, स्पेस कम्युनिकेशन में किया जाता है और रेलवे की जो टेलीमेट्री कम्युनिकेशंस होते हैं उनमें Microwaves का यूज किया जाता है। Microwaves का और यूज रडार सिस्टम में किया जाता है। Microwaves की एक हीटिंग प्रॉपर्टी होती है। Microwaves का सिग्नल जब बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी में दिया जाता है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी को रेडिएट करता है, जिससे एक हीटिंग, हीट उत्पन्न होती है, जिसका use commercial field, industrial field में बहुत ज़्यादा किया जाता है। आप घरों में खाना पकाने के लिए भी यूज करते हैं, जैसे Microwave ओवन, ड्राइंग मशीन का यूज करते हैं कपड़े सुखाने के लिए। फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज में इसका यूज किया जाता है। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर में भी इसका यूज किया जाता है। आइए Microwave की कुछ properties के बारे में जानते हैं। Microwave की properties ये हैं। पहली प्रॉपर्टी ये है कि Microwave आयनोस्फीयर द्वारा रिफ्लेक्ट नहीं किया जाता है। Microwave हमेशा एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी रेडिएट करता है एक शॉर्टर वेवलेंथ पर, कम वेवलेंथ पे एक हमेशा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी रेडिएट करता रहता है, जिससे अगर ज़्यादा इंटेंसिटी दी जाती है Microwave की तो वो एक हीट, वो काफ़ी हीट उत्पन्न करता है। Microwave travel in straight line. Microwave हमेशा ट्रेवल स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है और Microwave की करंट जो होती है वो एक थिन, एक पतली केबल से पार की जा सकती है, इतनी पतली होती है क्योंकि उसकी बीम विड्थ भी काफ़ी पतली होती है। आपके डिप्लोमा के एग्जाम में ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं उसकी properties से, उसके application से और उसके advantage से। Microwave के advantage, उसके applications को आप ज़्यादा अच्छे से ध्यान कीजिएगा। अब एक संस्था है, एक इंस्टीट्यूट है I triple E, यानी institute of electrical and electronics engineering. इसने क्या किया है, इसने Microwave को क्लासीफाई किया है on the basis of its frequency band, यानी Microwave को बांटा है उसके फ्रीक्वेंसी के आधार पे। फ्रीक्वेंसी के बैंड को अलग-अलग नाम से बा-, नाम में बांटा है। पहला बैंड है एच एफ बैंड, यानी हाई फ्रीक्वेंसी बैंड। इसकी फ्रीक्वेंसी रेंज है थ्री मेगाहर्ट्ज़ से थर्टी मेगाहर्ट्ज़ तक। नेक्स्ट बैंड है very high frequency band, V H F band. इसकी फ्रीक्वेंसी है थर्टी मेगाहर्ट्ज़ से थ्री हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ तक। नेक्स्ट है यू एच एफ बैंड, इसकी फ्रीक्वेंसी है 300 मेगाहर्ट्ज़ से 1 गीगाहर्ट्ज़ तक। नेक्स्ट बैंड है एल बैंड यानी लार्ज बैंड। लार्ज बैंड की फ्रीक्वेंसी है 1 गीगाहर्ट्ज़ से 2 गीगाहर्ट्ज़ तक। नेक्स्ट आता है एस बैंड। एस बैंड की फ्रीक्वेंसी है 2 गीगाहर्ट्ज़ से 4 गीगाहर्ट्ज़ तक। नेक्स्ट है सी बैंड। सी बैंड की फ्रीक्वेंसी 4 गीगाहर्ट्ज़ से 8 गीगाहर्ट्ज़ तक होती है। नेक्स्ट है एक्स बैंड। एक्स बैंड की फ्रीक्वेंसी 8 गीगाहर्ट्ज़ से 12 गीगाहर्ट्ज़ तक होती है। नेक्स्ट आता है के you band यानी के बैंड से ऊपर वाला बैंड। इसकी फ्रीक्वेंसी होती है 12 गीगाहर्ट्ज़ से 18.6 गीगाहर्ट्ज़ तक। इसके बाद के बैंड आता है। के बैंड 18.6 गीगाहर्ट्ज़ से 26.5 गीगाहर्ट्ज़ तक इसकी फ्रीक्वेंसी रेंज होती है। उसके बाद आता है के के बाद वाला के बैंड। के बैंड की फ्रीक्वेंसी 26.5 गीगाहर्ट्ज़ से 40 गीगाहर्ट्ज़ तक होती है। 40 गीगाहर्ट्ज़ से 300 गीगाहर्ट्ज़ तक की फ्रीक्वेंसी को हम मिलीमीटर बैंड के रूप में जानते हैं और 300 गीगाहर्ट्ज़ से अपर की फ्रीक्वेंसी को हम सब मिलीमीटर बैंड के रूप में जानते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा ये सेशन कंप्लीट होता है। आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.